सभी विद्यार्थियों को और सभी ऑडियंस को मेरा नमस्कार। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपन विधि द्वितीय वर्ष के लिए प्रशासनिक विधि के अध्याय को आगे बढ़ाएँगे। जैसा कि पिछले वीडियोज में अपन ने जो चर्चा की थी वो प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice के बारे में की थी, और वहाँ मैंने आपको महत्वपूर्ण जो चार बातें बताई थी, उन चार बातों में पहले मैंने आपको बताई थी कोई व्यक्ति अपने मामले का न्यायाधीश नहीं हो सकता। दूसरा मैंने आपको बताया था कि बिना दूसरे पक्ष को सुने निर्णय नहीं दिया जाएगा। और तीसरा मैंने आपको बताया था कि जो कारण हैं जिन आधारों पर जजमेंट दिया जाता है उन कारणों से प्रत्येक पक्षकार को अवगत करवाया जाए। और तीसरा मैंने आपको बताया था कि जो आधारभूत कारणों पर जजमेंट दिया जाता है वो जजमेंट रैशनल होना चाहिए, तार्किक होना चाहिए, या यूँ कह सकते हैं कि कार्य और कारणों के मध्य एक संबंध कायम नजर आना चाहिए। ये सारभूत या पीत सब्जेक्ट था प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice के टाइटल में। और इस वीडियो के माध्यम से अपन जो चर्चा करेंगे वो चर्चा है कि मान लो कि न्यायालय प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice को फॉलो नहीं करता है तो उसके क्या प्रभाव उत्पन्न हो सकते हैं। अगर किसी भी मामले में न्यायालय द्वारा प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice को ओवर रूल किया जाता है, ओवरराइड किया जाता है, उनका अवहेलना की जाती है, उनको इग्नोर किया जाता है, तो उसके क्या इफेक्ट पैदा हो सकते हैं। तो देखिए आज के इस टाइटल में अपन ने जो बात ली है वो है नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत का अपालन का प्रभाव। वो जो अपन ने पिछले वीडियो में देखा था कि वो जो चार प्रिंसिपल हैं natural justice के, अगर उनको न्यायालय द्वारा फॉलो नहीं किया जा सकता है तो उनका क्या इफेक्ट, इफेक्ट या इम्पैक्ट उत्पन्न हो सकता है। तो इसमें देखिए ये दो बातें हैं कि सुनने या शून्यकरणीय, ये तथ्य और परिस्थिति तथा न्यायिक इतिहास के प्रत्येक दौर की अलग स्थिति रही है। कुछ मामलों में ऐसा भी माना गया है कि अगर न्यायालय द्वारा नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों का पालन नहीं किया जाता है तो ऐसी सिचुएशन में वो सुनवाई जो है वो शून्य होगी, जजमेंट शून्य होगा। और कुछ परिस्थितियां ऐसी भी या केस लॉज में ऐसी स्थिति भी देखने को मिली है कि किसी पक्षकार की मांग, पक्षकार द्वारा मांग किए जाने पर वो जजमेंट जो है वो शून्यकरणीय हो सकते हैं। लेकिन सामान्यतया प्रशासनिक विधि में हमें जो चीज़ देखने को मिलती है या आज की प्रशासनिक विधि की नेचर में जिस चीज़ को अपन ध्यान में रखें वो ये है कि अगर कोई मामला ऐसा है जिसकी सुनवाई या कार्यवाही के दौरान न्यायालय द्वारा नैसर्गिक न्याय के सिद्धांतों या प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों की अवहेलना की गई है तो ऐसी कार्यवाही प्रारंभ से ही शून्य मानी जानी चाहिए। तो देखिए प्रशासनिक विधि के थिंकर्स कि जो मेजोरिटी है वो इस पक्ष में है कि इस प्रकार की कार्यवाही को एब इनिशियो या प्रारंभ से ही शून्य माना जाए। इस संबंध में स्थिति को और ज़्यादा स्पष्ट करने के लिए हम कुछ केस लॉज का सहारा लेंगे। तो उनमें पहला केस जो है वो है माखन लाल बनाम डॉक्टर प्रेमचंद। इस केस की जजमेंट की जो समरी है वो आपके सामने मौजूद है। देखिए, इसमें है, सुनवाई के समय पक्षकार अपनी अनुपस्थिति को आधार बनाकर न्यायाधिकरण के फैसले के विरुद्ध चुनौती दे सकता है। देखिए, अगर किसी मामले की कार्रवाई चली है और उसमें कोई पक्षकार ये साबित कर देता है कि वो सुनवाई या कार्रवाई के समय न्यायालय में मौजूद नहीं था, इसका मतलब उसे सुने जाने का अवसर नहीं दिया गया, ये बात प्रमाणित होती है। और प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों में दूसरे सिद्धांत की ऑटोमेटिक अवहेलना हो गई है। और इस आधार पर जिस न्यायालय या न्यायाधिकरण द्वारा इस प्रकार के सुनवाई की गई है या कार्रवाई की गई है या जो जजमेंट दिया गया है, उस जजमेंट के विरुद्ध चुनौती देने का आधार उस पक्षकार के पास है। देखो, सिंपल सी बात है कि प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों में दूसरा सिद्धांत मैंने आपको ये बताया था कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी न्यायालय जो है या न्यायाधिकरण जो है वो बिना सुनवाई के दूसरे पक्ष को सुने जजमेंट नहीं देगा। और यदि किसी मामले के जजमेंट के विरुद्ध चुनौती देने वाला व्यक्ति ये साबित कर दे कि मामले की कार्यवाही या सुनवाई के दौरान वह न्यायालय में मौजूद नहीं था, अनुपस्थित था, तो ऑटोमेटिकली प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों का इग्नोर किया जाना या उसकी अवहेलना होना साबित हो जाता है और ये उसकी चुनौती का महत्वपूर्ण आधार बन जाता है। अगली जो केस लॉ अपने सामने है वह है देखो डी सुब्बाराव वर्सेस आंध्र प्रदेश। इस वाद में देखो क्या था कि इस वाद में पंचायत समिति अध्यक्ष को बिना सुने सरकार द्वारा हटने का आदेश दिया गया था और न्यायालय ने उसे चुनौती योग्य माना। देखो आपको पता है कि पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में जो महत्वपूर्ण व्यवस्था है उसमें यह दिया गया कि समुचित सरकार जो है वो सुनवाई का अवसर देकर पंचायती राज संस्थाओं के किसी भी व्यक्ति को हटने या निलंबित करने का आदेश दे सकती है। ये पंचायती राज अधिनियम 1993 या प्रत्येक स्टेट के अपने अपने लॉज में भी यही व्यवस्था है। तो यहाँ इस मामले में देखो क्या था कि पंचायत समिति के अध्यक्ष को पद से हटने का आदेश सरकार ने बिना उसे अपनी बात रखने या उसे सुने जाने का अवसर दिए बिना हटा दिया था। न्यायालय ने इस मामले को चुनौती योग्य माना और पंचायत समिति के उस अध्यक्ष की चुनौती को इसलिए स्वीकार किया हायर अदालत में क्योंकि उसके विरुद्ध जो जजमेंट आया उस जजमेंट में प्रिंसिपल ऑफ natural justice का पालन नहीं हुआ है।
या पक्षकार को सुने जाने का अवसर। कहने का मतलब वही है कि प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों की कड़ी में दूसरे सिद्धांत की अवहेलना हुई है या उस सिद्धांत का पालन नहीं हुआ है। ये महत्वपूर्ण जजमेंट जो है वो D Subbarao versus state of Andhra Pradesh में आया था। एक महत्वपूर्ण जजमेंट इसमें अपने को इस टाइटल के संबंध में पढ़ने को मिलता है, सुमन बनाम तमिलनाडु। तो देखो, इसमें खास जो चीज हमारे सामने है ये देखिए, नैसर्गिक न्याय के नियमों की अनुपालना के परिणाम सदैव एक समान नहीं होते। देखो, बहुत ही गहन आर्ग्यूमेंट्स के बाद में इसका जो जजमेंट आया उसमें कहा कि कुछ कुछ मामले ऐसे हो सकते हैं जिनमें प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice को फॉलो नहीं करने से भी जजमेंट में कोई विकार उत्पन्न नहीं हुआ है, और कुछ परिस्थितियाँ या मामले ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice को फॉलो नहीं करने पर उस जजमेंट को दूषित करने वाली बातें जजमेंट में शामिल हो जाती हैं या उसकी कार्यवाही में शामिल हो जाती हैं। तो सुमन बनाम तमिलनाडु राज्य में महत्वपूर्ण जो बात हमारे सामने आई वो है कि नैसर्गिक न्याय के नियमों का अनुपालन या पालन नहीं होने के परिणाम जो हैं वो सदैव एक जैसे नहीं होते। ये प्रत्येक तथ्य और परिस्थिति पर निर्भर करता है या मामले विशेष की प्रकृति पर डिपेंड करता है कि natural justice, principle of natural justice को लागू करने या न करने से मामले के जजमेंट पर क्या प्रभाव आया है। इस संबंध में एक और महत्वपूर्ण केस जो है वो है मेनका गांधी बनाम भारत संघ। इस 19 1978 के इस वाद में न्यायालय ने जो अपनी महत्वपूर्ण राय व्यक्त की थी वो ये थी कि नैसर्गिक न्याय के नियमों की मुक्त अभिमुख संरचना होती है तथा समय प्रक्रिया और मानवाधिकारों के विस्तार के साथ साथ इसके नए आयाम स्थापित होते रहेंगे। तो ये कहने का मतलब ये है कि principle of principles of natural justice जो है वो एक स्टेबिलिटी वाली कंसेप्ट नहीं है, इसमें स्थायित्व नहीं है, या यूँ कह सकते हैं कि इसमें एक चलायमानता या मोबिलिटी पाई जाती है, चलायमान या मोबिलिटी पाई जाती है। और उसमें यह बताया गया कि ये जो प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत के अपन ने चार नियम पढ़े हैं, पहली बात तो ये चारों नियम ही अपने आप में अंतिम नहीं है, इन चार नियमों के अलावा अन्य नियम भी इसमें शामिल हो सकते हैं। दूसरी बात, इन नियमों की जिस रूप में या जिस मीनिंग में आज अपन चर्चा कर रहे हैं, हो सकता है कि आने वाले कल को इनसे डिफरेंट जो मीनिंग है वो भी उभर कर अपने सामने आ जाए। तो कहने का मतलब है कि देखो, समय प्रक्रिया और मानवाधिकारों के विस्तार के साथ साथ, तो देखो जैसे विधि की प्रक्रिया और ह्यूमन राइट्स का डेवलपमेंट हो रहा है, उनका विस्तार हो रहा है, और जैसे जैसे इन चीजों का विस्तार हो रहा है, या यूँ कह सकते हैं कि लॉ इन मोशन और लॉ इन डेवलपमेंट, कानून विधि की गति और विकास के साथ साथ प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice के आयाम है वो भी बदलते रहेंगे। तो जैसे जैसे विधि के क्षेत्र में विकास होगा, मानवाधिकारों के क्षेत्र में विकास होगा, वैसे वैसे प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice के टाइटल का भी डेवलपमेंट होगा, उसका विस्तार होगा, या यूँ कह सकते हैं कि उसका दायरा जो है वो बढ़ेगा। ये बात, या यूँ कह सकते हैं कि Maneka Gandhi versus Union of India में प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice को एक नया डायमेंशन प्रदान करते हुए इसकी नेचर को परिवर्तनशील, चलायमान या गतिशील स्वीकार करते हुए ये कहा कि जिस प्रकार लॉ और राइट्स का डेवलपमेंट होगा, वैसे वैसे प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice का भी जो आयाम है वो नई स्थिति पकड़ेगा। इस प्रकार हम ये कह सकते हैं कि जो चार प्रिंसिपल अपन ने natural justice टाइटल में पढ़े हैं, न तो वो चारों अंतिम है, आने वाले कल को नया प्रिंसिपल्स भी प्रिंसिपल्स भी इसमें शिफ्ट हो सकते हैं। दूसरी बात, इनका मीनिंग जो है वो भी डिफरेंट हमारे सामने उभर कर आ सकता है। तो इस प्रकार मैंने आपको बताया कि प्रिंसिपल्स ऑफ natural justice का पालन नहीं होने से क्या प्रभाव पड़ सकता है और क्या प्रिंसिपल ऑफ natural justice अक्सर से उसी रूप में फॉलो किया जाना जरूरी है जिस रूप में अपन आज पढ़ रहे हैं। नहीं, इसका नया आयाम जो है वो न्यायालय द्वारा प्रस्तुत किया या प्रकट किया जा सकता है। तो आज की कक्षा में बस इतना ही। Thank you so much.